और मैं स्वर्ण जयंती वाहवाही के लिए करना नहीं चाहता हूं। मैं स्वर्ण जयंती आनंद, प्रमोद, मौज मस्ती के रूप में सीमित रखना नहीं चाहता हूं। मैं आने वाले 2010 के स्वर्णिम जयंती को विकास की नई ऊंचाइयों पाने का एक अवसर बनाना चाहता हूं। हम जहां हैं वहां से क्वांटम जंप लगाएं। 2010 गुजरात की स्वर्णिम जयंती एक प्रेरणा का केंद्र बने। हर गुजराती के दिल में एक भाव पैदा करना चाहता हूं। गुजरात में बसने वाले, रहने वाले मेरे सभी नागरिकों के दिल में एक भाव पैदा करना चाहता हूं, आइए हम गुजरात के विकास के लिए एक कदम हम भी चलें। हम जहां हैं वहां से चलें। मैं चाहता हूं कि विद्यार्थी के मन में भी इच्छा जगे कि मैं अब तक 80 परसेंट मार्क ला रहा था, अब अगर मुझे स्वर्ण जयंती का विद्यार्थी हूं तो मैं 90 परसेंट लाऊंगा। डॉक्टर को अगर लगता है कि मैं 10 परसेंट की जिंदगी बचा पाया था तो स्वर्णिम जयंती है, मैं 15 परसेंट की जिंदगी बचा लूं। किसान को लगता है कि मैं इनकी पैदावार करता था, स्वर्ण जयंती है, मैं ज्यादा पैदावार करूंगा। हर क्षेत्र में स्वर्ण जयंती को विकास की प्रेरणा का अवसर बनाना चाहता हूं। एक इंस्पिरेशन बन जाए, मन में एक लगाव हो जाए, इस मूड के साथ हम स्वर्ण जयंती मनाना चाहते हैं। विश्व भर में फैले हुए मेरे गुजराती भाइयों बहनों, मैं आपसे भी प्रार्थना करता हूं, आप भी संकल्प करें कि आपके माध्यम से आपकी मातृभूमि में गुजरात की धरती पर स्वर्ण जयंती निमित्त आप कुछ न कुछ करेंगे, कोई न कोई ऐसा काम करेंगे जिससे आपके मन को संतोष हो। आप भी उस स्वर्णिम जयंती के भागीदार बने और ये भी तय कर लें कि स्वर्णिम जयंती वर्ष में कैसे भी हो गुजरात जाना है, जाना है, जाना है। ये अगर आप संकल्प कर लेंगे, और जब मैं कहता हूं तब मैं इस बात के साथ विषय में मेरे विचार बहुत साफ हैं। गुजरात में पैदा हुए व्यक्ति का जितना गुजरात पर अधिकार है, उतना ही अधिकार हिंदुस्तान के किसी भी कोने में पैदा हुए मेरे भारतवासी का गुजरात पर है। गुजरात आपका है, गुजरात आपके लिए है, गुजरात हिंदुस्तान के लिए है। गुजरात हिंदुस्तान के भाग्य को बदलने का उसके दायित्व लिया हुआ है और इसलिए हम परिश्रम कर रहे हैं। और भारत के विकास के लिए गुजरात का विकास, इस मंत्र को लेकर के हम काम कर रहे हैं और मैं जानता हूं इस काम को हम पूरा कर पाएंगे, एक जन भावना को प्रकट करके हम कर पाएंगे। अगर महात्मा गांधी आजादी के आंदोलन को एक जन आंदोलन में परिवर्तित कर सकते हैं, अगर सरदार पटेल हिंदुस्तान को एक करने के अंदर लौह पुरुष के रूप में सफल होते हैं, तो भाइयों बहनों, यही तो गुजरात की मिट्टी है जिसने गांधी को जन्म दिया, यही तो गुजरात की मिट्टी है जिसने सरदार पटेल को जन्म दिया। उसी गुजरात की मिट्टी पे साढ़े पांच करोड़ मेरे गुजरात के भाइयों बहनों में वो सामर्थ्य है कि गांधी और सरदार की तरह भारत के भाग्य के लिए वो पुरुषार्थ करेंगे, भारत के भाग्य के लिए अपना जीवन खपा देंगे, भारत के भाग्य के लिए अपना खेत जोतेंगे, भारत के भाग्य के लिए शिक्षक बच्चों को पढ़ाएगा, भारत के भाग्य के लिए रास्ता बनाने वाला अच्छा रास्ता बनाएगा, भारत के भाग्य के लिए मजदूर ज्यादा अच्छी मजदूरी करेगा। ये माहौल पैदा करने का मेरा प्रयास है। और मैं मानता हूं डेवलपमेंट एक जन आंदोलन बनना चाहिए। Development must be movement. देशवास के हर व्यक्ति को लगना चाहिए विकास करना है। अगर डेवलपमेंट एक जन आंदोलन बनता है, देखते ही देखते हम भारत के भाग्य को बदल सकते हैं। ये देश आपका है, ये गुजरात आपका है, आपका भाग्य भी इस देश के भाग्य के साथ जुड़ा हुआ है। अगर हिंदुस्तान सशक्त होगा तो दुनिया में हमारा हर हिंदुस्तानी सीना तान करके खड़ा हो जाएगा। अगर हिंदुस्तान सामर्थ्यवान होगा तो हिंदुस्तान में बैठा हुआ मेरा कोई भी भारतवासी आंख में आंख मिला करके सीना तान करके दुनिया के सामने बड़े गौरव के साथ खड़ा हो जाएगा। गुजरात की ये कोशिश है, आप गौरव से जिए। गुजरात की कोशिश है आप दुनिया के सामने आंख से आंख मिला करके बात करें। गुजरात की कोशिश है आप सीना तान करके दुनिया में जी सकें। और भाइयों बहनों, मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि गुजरात कभी वो चीज नहीं करेगा जिसके कारण विश्व में फैले हुए मेरे गुजराती भाइयों को, मेरे देशवासियों को कभी नीचा देखने की नौबत आए। ऐसा कभी नहीं होगा, ये मैं आपको भरोसा देता हूं। और आपके प्रेम, आपका आशीर्वाद, आपकी शुभकामनाएं हमें वो ताकत दे ताकि हम अच्छाइयों के लिए और आगे बढ़ें। हमें वो ताकत दे कि हम अधिक ज्यादा, ज्यादा प्रेम से, ज्यादा व्यापकता से, ज्यादा विशालता से, ज्यादा गति से विकास की ओर दौड़ें। मुझे आपकी शुभकामनाएं चाहिए, आपके आशीर्वाद चाहिए। आपके पास जो श्रेष्ठ हैं वो अपनी मिट्टी में लगाइए। दोस्तों, आपको मैं निमंत्रण देता हूं। आजादी आंदोलन का मंत्र वंदे मातरम आजादी के बाद भी ताकत देता रहा है। जीतेगा गुजरात का ये नारा हर पल गुजरात जीतता ही चला जाए, एक नई प्रेरणा बन जाए। इस रूप में हमने इसको आत्मसात किया है। ये जीतेगा गुजरात हम सबको नई शक्ति देगा। और मित्रों, जब मैं जीतेगा गुजरात कहता हूं तब किसी को पराजित करने के लिए नहीं कहता हूं, किसी को पीछे रखने के लिए नहीं कह रहा हूं। मैं जब जीतेगा गुजरात कहता हूं तब आगे चलने की अधिक जिम्मेवारी हमारी है, जिम्मेवारी का एहसास करता हूं। मित्रों, आप लोग भी चुनाव लड़ने जा रहे हैं। मैं चाहूंगा कि भारतीय समाज को भी अमेरिका के चुनाव में उसकी ताकत को स्वीकार किया जाए। अमेरिका के चुनावी जगत में भारतीयों के महत्व को स्वीकार किया जाए। ये स्थिति पैदा हो, ऐसे मैं आप सबको शुभकामनाएं देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद भाइयों। जय जय गरवी गुजरात, जय हिंद।